This Lallantop video is brought to you by Yakult. Yakult पाचन में सुधार और प्रतिरक्षा बढ़ाने में मदद करता है। प्रतिदिन याकुल्ट का सेवन करें।
Jawaharlal Nehru University यानी JNU में एक बार फिर हिंसा हुई है। रविवार यानी 14 नवंबर को यहाँ छात्रों के गुट आपस में ही भिड़ गए। आज तक की खबर के मुताबिक Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad यानी ABVP और वामपंथी छात्र संगठन All India Students Association यानी AISA के छात्रों के बीच हुई इस भिड़ंत में कई छात्रों को चोटें आई हैं। घटना के बाद ABVP ने पुलिस से शिकायत दर्ज कराई है। वहीं दोनों दलों ने मार्च निकालने का ऐलान किया है। ABVP के छात्रों ने AISA पर मारपीट के आरोप लगाए हैं। संगठन के स्टेट सेक्रेटरी सिद्धार्थ यादव का कहना है कि स्टूडेंट एक्टिविटी रूम में मीटिंग के दौरान AISA के कुछ छात्रों ने कमरे के बाहर नारेबाजी शुरू कर दी। इस नारेबाजी के दौरान धक्का मुक्की शुरू हुई, जो मारपीट में तब्दील हो गई। Lallantop से बातचीत में बीजेपी के छात्र संगठन ने AISA को अर्बन नक्सल करार दिया और कहा, ABVP के छात्र हर रविवार को होने वाली वीकली एक्टिविटी के लिए इकट्ठा हुए थे। इस मीटिंग के लिए हमने पहले से इजाजत ली हुई थी, इसलिए AISA के छात्रों द्वारा कमरा खाली करने की बात पर हमने जाने से इनकार कर दिया। नारेबाजी करते हुए AISA के कार्यकर्ता कमरे में दाखिल हुए और मीटिंग में मौजूद लोगों के साथ मारपीट शुरू कर दी। इस हमले में अक्षय नाम के छात्र को चोट आई है, उसे सफदरजंग अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इसके अलावा एक दिव्यांग छात्र को कुर्सी से नीचे गिराया गया था। इसके विरोध में आज एक मार्च निकाला जाएगा। हमने पुलिस में भी शिकायत दर्ज कराई है, जिसे एफआईआर में तब्दील कराया जा रहा है। घटना को लेकर AISA ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। AISA के national president N Sai Balaji ने Lallantop को एक बयान भेजा। इसमें कहा गया है, किसी संस्था द्वारा JNU छात्र संघ के कार्यालय में कार्यक्रम करवाने के लिए बुकिंग की गई थी। उन्होंने उस कार्यक्रम से जुड़े पोस्टर कार्यालय के बाहर भी लगाए हुए थे, लेकिन जब संस्था के कार्यकर्ता वहां पहुंचे तो ABVP के 15 सदस्यों ने पहले से डेरा जमाया हुआ था। इसके विरोध में हम लोग शांति से प्रोटेस्ट कर रहे थे। ABVP छात्रों को वहां से हटने के लिए कहा गया, लेकिन उन्होंने गाली देना शुरू कर दिया। इसके बाद ABVP के छात्रों ने हिंसा शुरू कर दी। संख्या के मामले में हमारी तादाद ज्यादा थी, हमारे साथ आम छात्र भी मौजूद थे, इसलिए ABVP के छात्रों को वहां से जाना पड़ा। इस जीत की हम सबको बधाई। यही बात बालाजी ने अपने ट्विटर हैंडल पर भी कही है। इस मामले में JNU छात्र संघ की अध्यक्ष aishe ghosh ने ट्वीट कर ABVP पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा, ABVP के गुंडों ने JNU में आज हिंसा फैलाई। इन अपराधियों ने बार-बार छात्रों पर हिंसा की है और कैंपस के लोकतंत्र को बाधित किया है। क्या JNU प्रशासन अब भी चुप रहेगा? क्या गुंडों पर कोई कार्रवाई नहीं होगी?
जेएनयू में हिंसा नई बात नहीं है। पिछले 5 जनवरी को दर्जनों लोगों ने जेएनयू कैंपस में घुसकर छात्रों के साथ काफी मारपीट की थी। इन सभी लोगों ने मास्क पहने हुए थे। हमले में छात्रों समेत करीब 40 लोग घायल हो गए थे। इनमें जेएनयू छात्र संघ की अध्यक्ष aishi ghosh भी शामिल थीं। इस घटना के बाद कई जगह छात्रों पर हुए हमले का विरोध किया गया था। पुलिस ने 3 मास्कधारी लोगों की पहचान की थी। इनमें एक लड़की भी शामिल थी, जिसकी पहचान ABVP कार्यकर्ता के रूप में हुई थी। हालांकि आज तक कोई गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी दीपेंद्र ने। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।